कि चलिए सर इस्टार्ट करते हैं पढ़ें कोश्चन कि किसी को भी वोईस वगरा में दिक्कत हो तो बता देना डिस्प्ले बें मैं देख रहा हूं नहीं तो फिर बाद में पता चलता है कि आपको क्लियर है नहीं फिर भी आपने एंड तक ऐसे ही चला दिया सबसे पहले जो जो चीजे जान का रही है बड़े सिंपल तरीके से लिख लेते हैं क्या क्या दे रखा है सर हमें हमें दे रखा है पहले ओपनिंग इस्टाउक तो यहां लिख ले टू ओपनिंग और सर ओपनिंग इस्टाउक कितना है पचास हजार इसके बाद परचेज छे लाख पचास हजार नौ लाख तस हजार इसके बाद सेल्स आपको अच्छे से पता है सेल्स पाइ साइड में चला जाएगा तस लाख और पंद्रा लाख सर मेरा ग्रूप चैट का ओप्शन ओपन कर दीजिए हर्स अल्रेडी ओपन होगा बागी मैं कल चेक करवाता हूँ क्या इशू है आगे देखते हैं क्या क्या कहता है कहता है जर्नल एक्स्पेंस इंकर्ड बोर डिपार्टमेंट एक लाख पच्चेस अजार dollars to divided into sales ratio तोigare इक्स्पेंस होता है किसकां पार्ट होता है उसं पार्ट होता है हमारा profit and loss का तो यहां पे लिखले जर्नल एक्स्पेंस तू जर्नल एक्स्पेंस जर्नल एक्स्पेंस कितने हो गए क्यों किइस बाठना पड़ेगा तो ratio जो निकलेगा वो 10-15 का आगया हमारा और 1,25,000 divided by 25 into में 10 50,000 और यह 75 ठीक है आगे कहता है closing stock of department A यानि सर इसका closing stock department A का closing stock है that is एक लाक लेकिन इस closing stock में include the goods department 30,000 from B यानि भाया B ने इसको कुछ समान बेचा होगा इसमें 30,000 रुपे जुड़ा हुआ है अच्छा तो department B 20,000 रुपे यानि simple सी बात है जो हमारा A का stock है closing का that is कितना है हमारा 50,000 50 नहीं एक लाक है भई A का closing stock कितना एक लाक इसके अंदर न बीस अजार रुपे पता है किसका है B का है तो इसमें unrealized profit निकलने के काम आएगा सेम B का जो stock है वो बोलता है हमारा है सर 2,000,000 और इस 2,000,000 के stock में जुड़ा हुआ है कितने 30,000 वो हम बाद में देख लेंगे stock reserve वाला portion यानि हमारा इसके उपर adjustment है ठीक है opening stock department A अब opening stock पे भी आ गया है यह तो धीरे धीरे कहता है जो भाई opening stock इसका है उसके अंदर opening stock department A and department B यानि A में भी 10,000 जुड़ा है और B में 15,000 जुड़ा है यानि सर यहां पे भी stock reserve है इसके अंदर कितना जुड़ा हुआ है A वाले में A वाले का था वैसे हमारा 50 जिसमें कि जुड़ा हुआ है कितना 10 bracket में लिख ले तो और B वाले का था कितना 40 और इसमें कितना जुड़ा हुआ है 15 bracket में लिख ले एक समझने के लिए फिर तो हम करी लेंगे ठीक है सर साइड में option होगा चैट पर उसमें क्लिक करो अच्छा वो बता रही है चलिए आगे क्या कहता है question में the gross profit on uniform the year uniform का मतलब क्या होता है अगर मैंने बोला कि मेरा 10% का gross profit है तो 2023 में भी 10 रहेगा 2022 में पता है कितना होगा 10 ही होगा 2018 भी पूछूँँगा तो कितना होगा तो uniform का मतलब होता है gross profit में कोई change ही नहीं हो रहा है तो सबसे पहले अगर हम GP ratio निकाल लें ठीक है इसे मैं हटा देता हूँ मैंने समझाने के लिए लिखा था तो हमें gross profit पहले तो normal question कर लेते हैं सर यहां कितना आ जाएगा 10 और 11 लाग और यह भी 11 लाग फिर GP ratio निकाल लेंगे ठीक है और यह ग्यारा लाग क्यों होगा भई यह होगा 17 लाग है न 15 और 2 17 लाग तो यह होगा 11 लाग और यह होगा 17 लाग तो यहां पे क्या वाएगा 2 gross profit तो कितने होगे? 7 लाग तो मैनिस कर दोखे 11 में से 7 गये तो 4 लाग 17,00,00 में से आपके कितने माइनस हो जाएंगे 950 तो कितने बचेंगे 17,00,00 में से माइनस 17,00,00 में से 950 कितने 750 7.5,00, ठीक है अब ये gross profit इधर आ जाएगा 4,00,00 और 7.5,00,00 अब यहाँ पे हम बड़े easily net profit निकाल पाएगे क्योंकि कुछ है ही नहीं हैगे नहीं नीचे ही हम general P&L भी बना लेगे तो 350 और साड़े साथ में से 675 अब नीचे कौन सो डॉलेट बना लेते हैं ना चलिए ना नीचे बना लेते हैं कौन सो डॉलेट या जर्नल profit and loss जर्नल profit and loss तो इदर बाई साइड में जागा बाई net profit A का और B का A का कितना है 350 और B का कितना है 675 टोटल कितने हो गए 675 टोटल हो गए 10,25,000 10,25,000 समझ में आ रहा है यहां तक यहां तक कोई दिक्कत है तो बताओ फिर आगे की कहानी हम करेंगे अगे ठीक है अब हम gross profit ratio निकाल लेते हैं सर ग्रॉस प्रॉफिट किसका निकालोगे जीपी रेशो सर जीपी रेशो किसका निकाल रहे है पहले हम निकाल लेते हैं A department का क्या होगा gross profit ratio कैसे निकलता है GP upon में sales और into में 100 ठीक है यहाँ पर यह नहीं बताया कुशन में कि किसने किसको कितना transfer किया यहाँ पर बस यह बताया इसके stock में जुड़ा हुआ होगा तो इसका मतलब यह मत समझना इसके stock में जुड़ा हुआ हुआ तो इसने इसको इतना ही transfer किया होगा alguien's truth कितना है चार lang sales कितना है 10 लाग in two में 100 तो कितने against आगे क्वाटी परसंट ऐसे घी पी रेशो किसका निकाललेंगे जीपी आरेशो निकाललेते हैं B में कैसे निकालेंग सर ़ॉफिट कितना है साथ पचास कितना था बंदरा लाक in two में 100 तो कितने % आगए 50 je li xxx यानि इस ने जो भी समान बेचा होगा इसको से कित्ना भागा पाज्ए होगा 50% और इसने जो भी समान इसको स्वीक्राइब लिए कितना रखा होगा चीलिस पर्सेंट ठीक है चलिए आगए देख़ें अब मैं निकाल लेता हूँ unrealized profit unrealized profit यहां तक किसी student को doubt है तो बता दीजिएगा stock unrealized profit चलिए stock unrealized profit देखते हैं सर क्या है हम पहले निकाल लेते हैं एक ठीक है और एका निकालते हैं पहले ओपनिंग stock कि एक में opening stock कितना है सर कहता है एक ओपनिंग stock में 10,000 यही था ना 10,000 और सर 10,000 अगर हम निकालते हैं तो हमें यहां पे आप आप बताईएगा एक जीपी रेशो अप्लाई करना पड़ेगा यही का कमेंट में बताईएगा सर एक जीपी रेशो अप्लाई करना पड़ेगा यही का इसका stock reserve पक्का निकाला जाएगा ठीक है अब बताईए यहां पर अब मुझे निकालना है stock reserve किसका एक तो एक एक stock में जुड़ा हुआ है तो बेचा किसने होगा बी ने तो पैसा किसने कमाया होगा तो बी का रेशो अप्लाई होगा तो यहां पर आप confuse मत हो यह का सर उसका तो 40 था है यहां पर मैं क्या कर रहा हूँ 50 क्यूंकि यही profit तो यह आ गया opening पे कितना 5000 अब इसके closing पे निकाल लेते है closing stock सर मुझे याद है इसका कितना था 20,000 इस पे भी 50% तो that is 10,000 ठीक है यह समझ में आया यहां तक चलिए अब ऐसे ही निकाल लेते हैं हम किसका दी वाले का दी वाले का opening stock मुझे याद है तो मैं लिख देता हूँ बाकि पीछे पता था आपको कितने था 15,000 इस पे कितना rate apply होगा 40% इस question में यही सीख रहे हैं हम basically अभी तक जितने भी question करें थे उसमें सब में नहीं था उसमें क्या था सिर्फ closing closing पे था और आपको rate भी दे रखा तो यहां पे हमने rate भी निकाला और कौन सा rate कैसे apply होगा वो भी सीख रहे हैं इस question में ठीक है तो इसके बाद देखा जाए तो कितने हो जाएंगे चे हजार ऐसे किस पे निकालेगे हम closing closing stock पे unrealized profit सर कितना था closing stock I think I think two lakh दो लाग पे 40 बटे में 140 परसंट या नहीं 80,000 चलिए opening stock का जो stock reserve है इधर आ जाएगा और closing stock का इधर आ जाएगा reserve कहरो या unrealized profit profit किसका सर opening stock sorry दो डिपार्टमेंट है एक और बी का तो closing का आएगा यह किस पे आएगा हमारा closing stock क्योंकि इधर वाला इधर आता है ठीक है तो closing stock का 1000 और 10,000 और 80,000 यह आ गया 10,000 और यह आ गया 80,000 that is कितने आ गए 90,000 समझ मैं और opening stock का इधर आ जाएगा by unrealized profit किसका sir A का और B का तो opening stock में अगर ध्यान से देखें तो opening stock में कितना है 5000 और 6000 तो यह आ गया 5000 और यह 6000 तो total कितने आ गए 11,000 और net भी करके आप लिख सकते हो ऐसा नहीं कि आपको ऐसे ही लिखना है अरे यह इतना उपर कैसे चले जया अच्छा वो मैंने जब इसको set किया था इसलिए उपर चला चलो अब बस टोटल का प्रोसेस है यानि सर 10,25,000 प्लस 11,000 तो कितने हो जाएंगे 10,36,000 है ना 10,36,000 और इसमें से माइनस करोगे तो क्या आ जाएगा टू नेट प्रोफिट 10,36,000 माइनस 90,000 9,46 और यह आ गया हमारा 10,14 क्यों आ रहा है पांच हजार छे हजार साड़े तीन पिछात्तर सो क्लोजिंग स्टॉक 10,000 नहीं ओपनिंग पर तो देखो 10,000 और पंद्रह हजार ही गया है एक मिनट ओके क्लोजिंग स्टॉक यहां गलती हो गई 20,000 रख दिया वेने क्लोजिंग स्टॉक 20,000 नहीं था नहीं था तो 20 यहां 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 था 30,000 ठेक है मैं वही कहूं यहां इतना कैसा है यह गड़बड़ हो गया चेक करो क्लोजिंग में यहां 20 है और यहां 30 है यह गड़बड़ हो गया 30,000 का 40% 12,000 है गया यह तो इधर आ जाएगा हमारा बस यहां चेंज होगा ज्यादा चेंज इस नहीं है असी के जगा पर क्या हो जाएगा 12,000 और 90 के जगा पर हो जाएगा 35,000 और यहां अब यह तो सेम ही रहेगा यह चेंज हो जाएगा 10,36,000 माइनस में 10 1004,000 यह आगे हमारा 100 आ रहा है यह हो सकता है यहां पर एरर हो 10,14,000 ठीक है अच्छिस 11 माइनस में ओके नहीं भई गया नहीं है 22,22,22,22 है भई यह अब ठीक है बिल्कुल ठीक आंसर आंसर में कोई कड़ बड़ी नहीं है 10,00,000 ठीक है तो सर इस question में वही सीखा हमने के opening stock में भी जुड़ा हो सकता है और closing stock में अगला question जो सीखेंगे न stock के भी काफ़े सारे category हैं तीन category है stock के basically कौन-कौन से तीन category है हमारा हो सकता है raw material हमारा हो सकता है finished goods और हमारा हो सकता है आपका WIP जिसे work in progress भी बोलते हैं तो इन तीनों में किसी न किसी तरीके से हो सकता है जुड़ा हो तो यह था question इसको note करिए फिर एक वर बुक दिखाईए बुक से भी देख लेते है बुक से हमने 4 तक question कर लिये थे न और 4 नहीं किया था शायद झाल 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 झाल